नमस्ते दोस्तों, मैं हूं SangramSingh और जो हमने एक कैंपेनिंग स्टार्ट की थी आप सबके साथ मिलके, HaraoCoronaChampionBanona, आज उसका 21 डेज है, मतलब 21वां दिन है। और मैं आप सबको बता रहा हूं कि जो ये कैंपेनिंग है ये मैंने युवा अनस्टॉपेबल ने या फाउंडेशन ने स्टार्ट किया था, मगर ये अच्छा है, इसके बाद आपके लिए फिजिकली लेके आएंगे। तो मैं सबको भैया राम राम, नमस्ते, दुआ सलाम, सत श्री अकाल, सब कुछ हो गया। मगर जो आज का टॉपिक है वो सुन लो, इसके बाद शायद आपकी ज़िंदगी में बहुत बदलाव आएगा। जो आज का टॉपिक है वो है rejection, यानी अस्वीकृति, नामंजूर। तो इसके बारे में आप सब जानते होंगे कि ज़िंदगी में rejection क्या है, क्या इसका महत्व है, क्या कुछ है, इस चीज़ से हमारी लाइफ में क्या फ़र्क पड़ता है, क्या वो आता है। तो मैं आज बता रहा हूँ आपको। मैं आज आपको ना एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा, ढेर सारे एग्जाम्पल दूंगा इसके, क्योंकि rejection क्या होता है कि ज़िंदगी में किसी को पसंद नहीं है। और मौत के बाद है ना दूसरा ऐसा शब्द है जिसको हम सुनना पसंद नहीं करते, जिससे हमें डर लगता है। और लाइफ में क्या है कि हम सबको कहीं ना कहीं rejection झेलना पड़ता है। तो मैं आपको एक छोटी सी बात बता रहा हूँ, मैं दूसरी तो बात क्या बताऊँगा कि ढेर सारी स्टोरी है rejection की कि भैया दुनिया में जो ढेर दुनिया पता है क्या है कि रिजेक्ट भी हो जाए ना तो फ़र्क मत मानो, दुनिया ढेर सारी अपॉर्चुनिटी से भरी है। एक काम नहीं दूसरा काम कर लो, दूसरा काम नहीं तीसरा काम कर लो। तो ये सारी मेरी बातें सुनो भैया, राम राम नमस्ते मैं करता रहूँगा आप सबसे, फिर आपके क्वेश्चन भी लूँगा जो अच्छे क्वेश्चन होंगे। तो एक बार की बात है, मेरा गांव पड़ता है हरियाणा डिस्ट्रिक्ट में, हरियाणा स्टेट में, रोहतक डिस्ट्रिक्ट में, मदीना। तो मैं सरकारी स्कूल में पढ़ा, जैसे सरकारी स्कूल में नौवीं दसवीं क्लास में पढ़ रहा था मैं, सरकारी स्कूल दसवीं क्लास तक था मेरे गांव में। तो फिर एक मेरे पास का गांव पड़ता है भवअकबरपुर, मेरे मेरे गांव से पाँच किलोमीटर दूर है, मेन रोड पे ही। तो ग्यारहवीं बारहवीं क्लास में मैं उसमें आ गया। ऐसे ही बस पकड़ के जाना भैया, लटक वटक के ऐसे ही सब कुछ करना, वो दिन भी याद हैं। तो क्या हुआ कि मैं बारहवीं क्लास में फ़ेल हो गया। तो बारहवीं क्लास में फ़ेल हो गया तो फिर क्या हुआ कि फेल हुआ और थोड़ा सा बुरी तरीके से फेल हो गया कि भैया ज़्यादा नंबर नहीं थे, पढ़ नहीं पाए इतना, स्पोर्ट्स में लगा लो या कोई उस टाइम पे इंजरी हो गई थी, कुछ भी लगा लो। तो मेरे मुझे याद है, पता नहीं हिंदी में कितने नंबर थे, सात आठ थे उस टाइम पे, और इंग्लिश में शायद पता नहीं बारह तेरह कुछ ऐसे नंबर थे, अच्छी तरीके याद नहीं। तो जो वो टीचर थी ना, वो क्लास में आई और जो मुझे बुलाया प्रिंसिपल रूम के और उधर सारे उधर कि बोले जी एक लड़का बहुत टैलेंटेड है, कल पूरे स्कूल से कहना पड़ेगा। मुझे बाहर खड़ा कर दिया कि भैया पैसे लेके आओ, उसको हार्वर्ड पढ़ने के लिए भेजना है। वो प्रिंसिपल बोला कि भैया कौन है ऐसा लड़का, क्या कुछ है, कहाँ है ऐसा लड़का? बोला कि जी उसको तो है ना हार्वर्ड पढ़ने भेजना पड़ेगा, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, क्योंकि वो तो बहुत वो है, अपनी मातृभाषा में उसको छः सात नंबर और इंग्लिश में उसके तेरह चौदह नंबर हैं। अब मुझे क्या पता वो मेरी बात कर रहे थे, मुझे भी इतना आइडिया था नहीं। तो अगले दिन आए वो क्लास से, उसने उठाया और वो सबके सामने लेके उसने काफ़ी बेइज्जती की। तो मैंने उसे पूछा कि मैडम ये बताओ कि हार्वर्ड क्या होता है? मैम उस सर से ही पूछा। तो मुझे पता नहीं था कि भैया हार्वर्ड यूनिवर्सिटी क्या है, कितनी बड़ी है, क्या कुछ है। मुझे भी आइडिया नहीं था, क्योंकि कहाँ आइडिया होगा, सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हैं, वहाँ से पढ़ के आए हैं। तो बोले तुम तो रहने दो हार्वर्ड का नाम, तुम्हें ज़िंदगी में कुछ पता नहीं चलेगा कि हार्वर्ड क्या है, क्या हार्वर्ड है, क्या कुछ है, क्या यूनिवर्सिटी है, क्या जाना है, क्या आना है। मैंने कहा ठीक है जी। <laughs> मुझे पता नहीं था कि हार्वर्ड क्या है। अब मालिक की दया से मैं सरकारी स्कूल में पढ़ के मैं प्लस टू में फेल हुआ। फिर अगली बार मुझे कंपार्टमेंट आया, मैं फिर सीनियर सेकेंडरी स्कूल में आ गया रोहतक। कंपार्टमेंट आया और मैंने जाट कॉलेज में एडमिशन ले लिया, जो रोहतक का जाट कॉलेज है, उसमें बीए फर्स्ट ईयर में, क्योंकि आर्ट से कर रहा था, इतना ज़्यादा तो था नहीं। तो फिर क्या हुआ कि वो मेरा टेन प्लस टू वहाँ से फिर मैंने क्लियर किया, कंपार्टमेंट क्लियर किया, उससे हो गया। तो फिर क्या हुआ कि उसने बोला कि इसको तो हार्वर्ड भेजना पड़ेगा। अब देखो मालिक की रजा, मैं लगा रहा अपनी मेहनत करने में, काम करने में, इसमें मैं किसी का ध्यान देता ही नहीं कि भैया कोई नेगेटिव क्या बोल रहा है, पॉजिटिव क्या बोल रहा है। तो देश के सर्वोच्च आई I T I am से लेके I S I P S academy से लेके ढेर सारे स्कूलों से लेके ढेर सारी जगह से लेके मालिक की दया से मैं गेस्ट बन के जाता हूँ, कई चीफ गेस्ट, कई गेस्ट ऑफ ऑनर, उनको मोटिवेट करता हूँ, स्पीच देता हूँ पढ़ाई के बारे में। और देखो मालिक की रज़ा, फिर मुझे हार्वर्ड से कॉल आया कि भैया आप यहाँ पे लेक्चर देने आओ, हार्वर्ड से। तो ये अब कोरोना चल गया, इस कारण मैं जा नहीं पाया क्योंकि अभी तो सब बंद है। तो खुद देखो कि वो हार्वर्ड का जब मैं नाम सुना तो मेरी वो सारी मेमोरी ताज़ा हो गई। जो एक मैनेजर था, मेरा दोस्त था, वो कह रहा था कि यार हार्वर्ड से ऐसे ऐसे है, ये सब है, मलेशिया जाके आए तो मलेशिया वालों को रेफरेंस दिया, वहाँ से रेफरेंस मिला। तो मैं कहता हूँ देखो लाइफ में है ना rejection होता है ना, उसका कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। इसलिए कह रहा हूँ कि अपने ऊपर मेहनत करते रहो, अपने में बिलीव करो, अपने ऊपर काम करते रहो। कि कभी जब मैं पूछता था कि भैया हार्वर्ड क्या है, ये सारी चीज़ क्या है, मैंने सोचा मैं बाकी ढेर सारे एग्जाम्पल देता था, आज अपनी बता दूँ छोटी सी आपको। तो ये सारी चीज़ की। दूसरी बात, जब मैं मुंबई आया ना, एक कास्टिंग डायरेक्टर है, उसका मैं नाम नहीं लूँगा अभी, क्योंकि अभी नाम लूँगा ना तो लगेगा कि बुराई कर रहे हैं, बड़ा नाम है उसका। ऐसे बुलाया उसने, भैया मुझे क्या पता कि क्या एंटरटेनमेंट क्या कुछ, मुंबई गया, बोला इसको तो ना एक्टिंग का पता नहीं भैया, इसको बातचीत करने का पता नहीं, इसको इस चीज़ का पता नहीं, ये कर नहीं सकता। तो उसके बावजूद अब मैं अपने शो होस्ट कर रहा हूँ, फिल्म करने जा रहा हूँ, मगर मैं एक्टिंग में प्रूव तब करूँगा, मैंने रियलिटी शो बहुत कर लिए हैं, एक दो फिक्शन शो किया है कि भैया आपको कोई अवार्ड मिले या अक्लेम्ड आपकी फिल्म हो तो आप एक्टिंग में प्रूव करोगे अकॉर्डिंग टू मी, तब मैं उसका नाम लूँगा आप सबके सामने, तब मैं उसके बारे में बताऊँगा कि भैया उसने ये बात बोली थी। मगर दुनिया को गलत करने में है ना, दुनिया को करने में मुझे बड़ा मज़ा आता है। आप सबको भी बात होगी, क्योंकि rejection इस दुनिया का सबसे बड़ा मोटिवेशन है, याद रख लेना। जब कोई हमें रिजेक्ट करता, आज तक मैंने तीन ऑडिशन दिए, मुझे याद है मुंबई में, पता नहीं किस चीज़ के लिए दिए थे, मुझे याद नहीं, वो तीनों में फेल हो गया, रहा नहीं नॉर्मली। तो अब मैं मालिक की दया से मेरी सोच क्या है कि मैं अपने खुद के प्रोजेक्ट लाता हूँ, कोशिश करता हूँ कि उन सबको हायर करूँ जो रिजेक्ट कर रहे हैं कि भैया आप बताओ आपकी फ़ीस क्या है, कितने काम में वो करोगे, और ढेर सारे बच्चों का ज़रिया बनता हूँ उनको मोटिवेट करने का, उनकी रोजी रोटी का, उनकी एजुकेशन का, उनकी उसका, चाहे मैं मुंबई में कोई मिले तो जितना मेरे से होता है मैं मदद करता हूँ। देखो कोई हमसे बात नहीं करता और कोई कभी हमें याद करता ना एकदम, तो बुरा मत मानना भैया, ये मत सोचना कि वो स्वार्थी है हमें अभी याद कर रहा है। ये सोचना कि भैया लाइट की, मोमबत्ती की, दिए की ज़रूरत कहाँ पड़ती है, जहाँ पे अंधेरा हो। तो हम वो प्रकाश हैं जो उसको दूर कर सकते हैं, हम वो रोशनी हैं जो उसको दूर कर सकते हैं। तो अपने आप को हर पोजीशन में, हर चीज़ में अपने आप को मोटिवेट रखो। मैं तो अपनी लाइफ में बता रहा हूँ, सारे एग्जाम्पल मेरे सामने आ रहे हैं, ढेर सारे हैं जो देखो जो रोकने वाले होते हैं ना, ये भी दोस्त ही होते हैं हमारे। एक मालिक भेजता है इनको कि भैया रोको। और rejection का मतलब क्या होता है कि भैया अपने ऊपर और मेहनत करो, अपने ऊपर और काम करो। ढेर सारे लोग टूट जाते हैं, ढेर सारे लोग उसमें वो चीज़ करके और कम आ जाते हैं। अब मुझे काफ़ी ने बोला कि भैया नौकरी छोड़ रहा है, ये सब कर रहा है, ये सब पागल आदमी है, नॉर्मली है। बड़े बड़े ने बताया जब मैंने दिल्ली पुलिस की जॉब छोड़ी, मैंने भी लगा कि भैया अच्छा ठीक कह रहे हैं, कोई बात नहीं। मगर मेरा है ना ये, मैं जीत तभी जाता हूँ जब मैं कोई चीज़ स्टार्ट करता हूँ। तो मैं आप सबको भी बता रहा हूँ कि भैया लाइफ में है ना कभी भी डबल माइंड मत हो। आप तभी जीत जाओगे जब आपने वो काम शुरुआत कर दिया। बस उस काम को बखूबी आप शुरुआत करने की कोशिश करो बस। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि किसी की मत सुनो। मैं है ना सिर्फ आप सबका आइडिया लगा सकता हूँ, मगर जो आपकी शक्ति है, जो आपका दिमाग है, जो आपका सोचने का तरीका है, जो आपका एग्जीक्यूट करने का तरीका है, मैं वो थोड़ी जान सकता हूँ। तो इसीलिए भैया सामने वाले आइडिया लगा सकते हैं। सामने वाले हमारा क्या है कि भैया कॉपी चोरी कर सकते हैं, हमारा टैलेंट, हमारा हुनर, हमारी हिम्मत, हमारा हौसला कोई चोरी नहीं कर सकता। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि इस टॉपिक से मुझे याद आया, मैं तो लाइफ के हर फेज पे रिजेक्ट हुआ हूँ, हर फेज पे। कोई ऐसी चीज़ नहीं थी कि भैया रिजेक्ट नहीं किया। अब कोई रिजेक्ट करता ना, मना करता तो मैं ना यूज टू हो गया हूँ उसके, क्योंकि क्या है कि वो चीज़ मुझे है ना, मतलब ये हो गया कि भैया हाँ इन मना करना क्या फ़र्क पड़ता है। मेरी नज़र में नो का मतलब है नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी। कोई नो नाम का शब्द मेरी डिक्शनरी में है ही नहीं।
और मेरी ज़िंदगी में मेरे अनुसार कोई एंड नाम का शब्द मेरी डिस्कन मेरी डिक्शनरी में नहीं है। एंड का मतलब है एफर्ट्स नेवर डाई। ना कोई फेल है, फेल का मतलब है फर्स्ट अटेम्प्ट इन लाइफ। तो भैया उठो, कोशिश करो, ये मेहनत करो, सारी चीज़ करो। तो देखो मेरी ज़िंदगी में तो कोई हार नाम का शब्द है ही नहीं। कितनी सिचुएशन टफ हो जाए, कितनी सिचुएशन अच्छी हो टफ हो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं आगे बढ़ने में बिलीव करता हूँ। और पता क्या है, जो आगे बढ़े, जो आगे बढ़ने वाला हो ना, किसी को रोकेगा नहीं, किसी को काटेगा नहीं, किसी को रिजेक्ट नहीं करेगा। और जो रिजेक्ट करेगा, काटेगा, रोकेगा ना, वो कभी आगे बढ़ेगा भी नहीं ज़िंदगी में। ये मैं नहीं कह रहा, ये सेइंग है और अच्छी सेइंग है। पता है क्यों? क्योंकि जिसकी सोच अच्छी होती है, जिसके विचार अच्छे होते हैं, जो आगे बढ़ने वाला होता है, वो किसी को रोकता नहीं है, और जो रोकता है वो आगे बढ़ता नहीं है। अब खुद देख लो ना, ये पुल होते हैं ना बड़े बड़े जो हम बना देते हैं, ये नॉर्मली दीवार बना दी पानी को रोकने के लिए, पानी तो फिर भी चला जाता है, मगर वो दीवार, वो किनारा वहीं पे रहता है लाइफ टाइम। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, जो रोकने वाली चीज़ है ना, वो ज़िंदगी में आगे बढ़ेगी नहीं, और जो आगे बढ़ने वाली चीज़ है ना, वो रुकेगी नहीं। रुक गई तो फिर परवाह से आएगी, फिर आगे बढ़ेगी। तो इसलिए मैं आप सबको लाइफ में बता रहा हूँ, जो आज का मैंने टॉपिक चुना rejection, इसीलिए मैंने चुना कि भैया देखो, ज़िंदगी में जब तक रिजेक्ट नहीं होते ना, rejection नहीं होता, हम डरते हैं उस चीज़ से, सब डरते हैं, सब फेस करते हैं, तो मज़ा नहीं है। अब हमें रिजेक्ट हुए, rejection मिला तो हमें थोड़ा गंदा लगता, बुरा लगता है, मुझे बुरा लगा, कई बार बुरा लगा, कईयों ने बहुत बोला, पर्सनली बोला, नॉर्मली बोला। तो पता है ढेर सारे बेवकूफ़ क्या करते हैं कि वो काम तो कुछ अच्छा करते हैं नहीं, ना काम की बात करते हैं, वो है ना आपका है ना मोरल तोड़ने की कोशिश करते हैं। ढेर सारे देखा मैंने जो बड़े बड़े अपने आप को बड़े बड़े कहते हैं, तुर्रम खा कहते हैं। इसलिए कह रहा हूँ कि भैया हर चैंपियन एक दिन बिगिनर था, हर एक्सपर्ट। और मैं कह रहा हूँ लिमिटेशन तीन जगह होती है, आज बात याद रख लेना, ये, ये शायद कोई बताए या ना बताए, लिमिटेशन सिर्फ तीन जगह होती हैं, एक्सपर्ट, साइंस और माइंड। एक्सपर्ट, साइंस और माइंड, तीन जगह लिमिटेशन है ज़िंदगी में, बाकी लिमिटेशन कहीं है ही नहीं। मैं कह रहा हूँ कि लिमिटेशन नाम का शब्द निकाल दो, सुनो मत, इसलिए मैं कह रहा हूँ। <clears throat> बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, rejection is the first stage of winnership, बिल्कुल बात सही है और मैं इस चीज़ से एग्री करता हूँ। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ, मैं आपको एक, एक छोटी सी बात बता रहा हूँ। कोई <clears throat> Jack Andre का एक पंद्रह साल का लड़का था, उसने बोला कि भैया मैंने कैंसर के लिए ना एक रिसर्च किया है, मैंने कैंसर के लिए चीज़ बनाई है। <clears throat> वो एक यूनिवर्सिटी गया, दो यूनिवर्सिटी गया, तीन गया, पाँच गया, सौ नहीं एक सौ निन्यानवे बार उसको मना किया कि यार इतनी छोटी उम्र है, अगर बनाने वाला होता तो कोई बड़ा वो करते, बनाने वाला होता <clears throat> तो बड़ा वो करते, तो इसलिए छोड़ दो। दो सौ यूनिवर्सिटी थी जो मैंने आज उसको करके लिखा, यूनिवर्सिटी थी वो जॉन होप यूनिवर्सिटी थी जिसने उसको हाँ कह दिया।
हाँ कह दिया तो उस लड़के ने तहलका मचा दिया, आज लाखों की जान बचाई जो वो लेके आया था कम पैसे से, कम सारी चीज़ से। इसीलिए कहते हैं ना कि हम किसी को कम आंक लेते हैं। और मेरा फेवरेट हीरो पता कौन है? सिल्वेस्टर स्टेलोन, जिसको हम गांव में जानते थे। मैं आप सबके सवालों के जवाब दूंगा कि डिमोटिवेट करने वाले भैया काम उन्हीं का वही है, मालिक ने भेजे वो इसीलिए कि हमें डिमोटिवेट करे। सिल्वेस्टर स्टेलोन साहब को आप सब ने देखा, सब जानते भी उसकी स्टोरी, मगर मैं गहराई से थोड़ी सी बात बता देता हूँ उसके बारे में कि उस इंसान के चेहरे को पैरालिसिस हो गया था, उसकी आवाज़ ऐसे आवाज़ निकलती थी, आँख थोड़ी सी हो गई थी। उसने अपनी कमज़ोरी को अपना स्टाइल बनाया। सिल्वेस्टर स्टेलोन साहब ने अपनी कमज़ोरी को अपना स्टाइल बनाया। एक उसने देखा कि भैया हीरो बनना है, एक्टर बनना नहीं बना, तो उसने खुद एक स्क्रिप्ट लिखी, एक स्क्रिप्ट लिखी और उसको ना हर प्रोडक्शन हाउस में गया, पंद्रह सौ बार रिजेक्ट हुआ, पंद्रह सौ बार। मगर उसका क्या था कि उसने अपना ड्रीम छोड़ा नहीं हीरो बनने का, अपना कुत्ता बेच दिया, अपना सब कुछ बेच दिया, वहाँ पे बाहर बहुत ठंड पड़ती है, अंदर बैठा रहता लाइब्रेरी में। उसके बावजूद वार्नर ब्रदर्स से फ़ोन आया कि आपकी स्क्रिप्ट को हम खरीद रहे हैं, आपको <clears throat> चालीस हज़ार डॉलर दे देंगे, आपको इतने डॉलर दे देंगे। जिस आदमी के पास एक रुपया नहीं हो, खाने का एक पैसा नहीं हो, उसको इतने बड़े ऑफर करना, वो पागल ही था, क्योंकि उसको अपने सपने में बिलीव था। उसने मना कर दिया उसको ना। फिर चार सौ या कुछ कितने उस पर साइन किया डॉलर पे, <clears throat> कहाँ चौदह हज़ार की बात थी, कहाँ चालीस हज़ार की बात थी। और वो फिल्म में क्या हुआ कि वो बनते बनते बीच में उनका वहाँ से पैसे ख़त्म हो गए, मतलब डाउन, मार्केट डाउन आ गई। उसके बावजूद भी उसने हिम्मत नहीं आई, उसने हिम्मत नहीं आ रही, उसने ना वो फिल्म को पूरा किया, धीरे धीरे फिल्म बनाई। और रॉकी फिल्म ने, आप जानते हैं कि रॉकी फिल्म ने ना सिर्फ सिल्वेस्टर स्टेलोन को स्टार बनाया, वर्ल्ड वाइड उस फिल्म ने तहलका मचा दिया। क्योंकि क्या है कि उस फिल्म के बारे में सिर्फ सिल्वेस्टर स्टेलोन को विश्वास था कि मैं ये सब करूँगा, और जो उसकी कमजोरी थी, जो पैरालिसिस था उसके फेस को, बात नहीं कर सकता था ढंग से, वो अपने आप को ढंग से प्रेजेंट नहीं कर सकता था, आंखें थोड़ी सी हल्की सी थोड़ी सी तिरछी थी, उस आदमी का वो स्टाइल बन गया, वो मोस्ट हैंडसम में उसका काउंटिंग होने लग गई। तो मैं आपको क्या बताऊं <clears throat> कि अब कितने एग्जाम्पल दूं मैं आपको कि rejection का नाम है कि rejection इस दुनिया का <clears throat> सॉरी सबसे बड़ा मोटिवेशन है, सबसे बड़ा मोटिवेशन। अब मैं इसलिए आपको बात बता रहा हूँ कि नॉर्मली नहीं है कि ये सारी चीज़ों करना। एक बार चाइना में के एफ सी आया, अब चाइना जिसने कोविड दिया, ये सारी मैं आप में से देख रहा हूँ, उस के एफ सी के इंटरव्यू देने के लिए ना तीस आदमी गए थे, उस उनतीस सेलेक्ट हो गए, ट्वेंटी नाइन सेलेक्ट हो गए, जो थर्टी वन परसेंट था उसको निकाल दिया। फिर पुलिस की जॉब के लिए फोर्टी सिक्स बंदों ने दिया जो इंटरव्यू में पहुँचे, फोर्टी सिक्स में से फोर्टी फाइव सेलेक्ट हो गए, एक बंदा रह गया, उसको वहाँ से निकाल दिया। फिर एक लेबर क्लास के लिए उसने <laughs> अप्लाई किया। <clears throat> देखो उस बंदे की हिम्मत देखो, लेबर क्लास के लिए अप्लाई किया, उस बंदे ने 200 आदमी को काम देना था, एक सौ निन्यानवे काम मिल गया, एक रह गया। और वो पता बंदा कौन था? जैक मा। जैक मा जिसको आज जो चाइना का सबसे अमीर आदमी बना और आज वर्ल्ड का वन ऑफ the top twenty में रिचेस्ट आदमी है, जैक मा, अली बाबा का फाउंडर, अली बाबा का वो हेड। तो उस आदमी ने हिम्मत नहीं आ रही, वो पता नहीं लाइफ में कितनी बार रिजेक्ट हुआ, कितनी बार उसने ये देखा, rejection देखा, कितनी बार फेलियर देखा। आज मैं आप सबको एक बड़ी अच्छी चीज़ बता रहा हूँ। मार्क रुफेलो एक एक्टर हुआ है, मार्क रुफेलो, जानते हो? एक फिल्म आई थी हल्क, हल्क का रोल देखा कितना फेमस हुआ था जो हल्क बना था। मार्क रुफेलो को एक बार नहीं, दो बार नहीं, पचास बार नहीं, सौ बार नहीं, पूरा छह सौ बार मना किया था कि भैया तुम इस रोल के लिए हो ही नहीं, तुम कैसे ये, ये बात कर रहे हो कि ये रोल ये है और इस रोल के लिए आप ये कर सक-, कर सकते हो। उसके बावजूद भी मार्क रुफेलो को अपने अंदर विश्वास था कि भैया इस फिल्म के लिए, इस रोल के लिए मेरे से कोई बेस्ट आदमी है ही नहीं। तो गूगल सर्च करना सब, मार्क रुफेलो ने जिद नहीं छोड़ी। और 600 बार, यार कोई इंसान होता है, हम तो दो बार में टूट जाते हैं, हम तो दो बार बना किया, किसी ने तीन बार बना किया, किसी पड़ोसी ने बोल दिया कि ये तो इसके लायक है ही नहीं भैया, दूसरे ने बोल दिया ये तो भैया इस चीज़ के लिए है ही नहीं, हम उसी में हार मान लेते हैं। 600 बार उस इंसान ने हार नहीं मानी। और मैं कह रहा हूँ कि मार्क रुफेलो हल्क का इतना बड़ा किरदार किया, उसको ऑस्कर अवार्ड मिला, उसको सारी चीज़ें मिली, उसको ए टू जेड जो उसको चाहिए था वो मिला। तो मैं ये कह रहा हूँ कि भैया ज़िंदगी में आप क्यों हो कि किसी ने आपको बोल दिया, कौन होता जज करने वाला दूसरा आदमी, कौन होता हमारी ज़िंदगी फैसले लेने वाला? हमारी ज़िंदगी के फैसले लेने वाले हम खुद हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अपनी ज़िंदगी में कभी भी कोई rejection आए, किसी मोड़ पे कुछ भी आए, आपको कभी भी लाइफ में कुछ को नहीं करना है। जो स्ट्रगलिंग होती है, rejection होता है, ये क्या होता है कि ये पार्ट होते हैं कि हमारी सक्सेस हो जाती है, फिर सक्सेस रीसक्सेस क्रिएट करते हैं ना, तो उसके पार्ट होते हैं। तो याद रखो, तो जो rejection है ये नॉर्मली है, इससे कभी भी लाइफ में घबराओ मत, इसका सामना करो। मैं तो बहुत सामना करता हूँ। अब मैं सारी चीज़ सोचता हूँ, उन टीचर से भी मैं मिला, मैंने उसके पैर छुए जो मुझे लेके जा रही थी कि भैया हार्वर्ड क्या होता है, क्या हार्वर्ड है, वो अब थोड़ी सी बुजुर्ग हो गई लेडी, उनसे मिला। मगर ये नहीं कि किसी ने आपकी बेइज्जती की है तो आप भी उसके साथ वैसे ही ईगो में बात करो, नहीं। आप कीचड़ को कीचड़ से साफ नहीं कर सकते, आप कीचड़ को साफ पानी से साफ कर सकते हो। इसीलिए किसी ने कुछ बोला उसको बोलने दो। आपको क्या करना है कि ये हमारे संस्कार हैं, हमारा व्यवहार है, सामने वाले को इज्जत देनी है। अगर किसी को हम इज्जत नहीं देंगे ना तो उसका फ़ायदा क्या। आप ढेर सारे देखता हूँ, तू ओए ये बे ये नहीं, आप करके बात करो, इज्जत से बात करो, तहजीब से बात करो। वो ये डिग्री होती है ना, पहले ही मैंने बोला खाली पेपर का टुकड़ा है, आपके सारे संस्कार, आपकी सारी तहजीब, आपकी सारी एजुकेशन तब दिखती है जो आप व्यवहार करते हो, आप बातचीत करते हो, आप किससे क्या बोल रहे हो, किससे क्या बात कर रहे हो। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ। और एक जानते हो हैरी पॉटर, हैरी पॉटर तो आपने सबने सुना होगा, एक जे के रोलिंग लेडी थी, उसने हैरी पॉटर लिखा तो वो है ना आठ, दस, बारह बहुत पब्लिकेशन हाउस में घूमती रही बेचारी, सबने उसको मना कर दिया। <clears throat> सबने कि यार हैरी पॉटर कोई चीज़ है, ये क्या चलेगी, ये तो बच्चों को प्रभावित नहीं करेगी, बड़े इसको देखेंगे नहीं, कुछ देखेगा नहीं। और वो बेचारी उस टाइम पे अपने बच्चे को पाल रही थी, अकेली औरत थी, बहुत स्ट्रगल कर रही थी, बहुत स्ट्रगल। एक टाइम का खाना खा लिया तो खा लिया, दो दो दिन भूखी थी, नॉर्मली था। फिर वो हैरी पॉटर एक पब्लिश, एक पब्लिकेशन हाउस था, उसने उसको <clears throat> ले लिया, उसको उसने प्रिंट किया और आप सब देखते हो कि उसके बाद हिस्ट्री है। हैरी पॉटर ना सिर्फ बच्चों ने पसंद की, बड़ों ने, सबने पसंद किया। कोई भी अद्भुत चीज़ आनी होती है ना, अद्भुत चीज़ से पहले उसको ढेर सारी बार रोका जाता है। कहते हैं ना कि कई बार क्या होता है कि एक एक पुरानी कहावत है भैया, ये हिंदी में भी है, ये आप सब भी जानते हो, गांव में भी कहावत है, और मैं तो यही कहता हूँ कि भगत का और जगत का हमेशा बैर हुआ है। <clears throat> भगत का और जगत का हमेशा बैर हुआ है, यानी कोई जो स-, सही इंसान है, जो सही सोचता है, उसका और ज़माने का हमेशा बैर होता है। चाहे गौतम बुद्ध साहब लगा लो, उसको लोग गाली देते रहे, चाहे वो <clears throat> Bhagat Singh साहब लगा लो, चाहे वो सुभाष चंद्र बोस जी लगाओ, चाहे वो चंद्रशेखर आज़ाद साहब लगाओ, कोई लगाओ जिसने अच्छा करने की कोशिश की है ना, उनको सज़ा में क्या मिला। झांसी की रानी लगाओ, कुछ लगाओ, जिन्होंने मतलब आउट ऑफ the way जाके फाइट करने की कोशिश की है। तो मैं वही कह रहा हूँ कि इस चीज़ से बिल्कुल भी वो मत करो। हमारी ज़िंदगी में जो भी परिस्थिति आती हैं, चाहे वो पॉजिटिव आए या नेगेटिव आए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और मैं ये कह रहा हूँ कि एक अल्बर्ट, एक एलिजाबेथ ब्लैकविल, एलिजाबेथ ब्लैकविल, शायद आपने नाम सुना होगा, इसे गूगल सर्च कर लेना। एक लड़की थी, उसको डॉक्टर बनना था, उसके ना सारी यूनिवर्सिटी ने मना कर दिया, क्योंकि उस टाइम पे लड़कियों का पढ़ना इतना अलाउ था नहीं, ना डॉक्टरी की पढ़ाई करना अलाउ था। तो बड़ा मुश्किल करके उसको हार्वर्ड ने ऐसे दे दिया एडमिशन, दे तो दिया, मगर साथ ही जो उसके स्टूडेंट थे उसके साथ बैठने से मना कर दिया। वो बड़ी मेहनत करके बड़ी मुश्किल से 1849 में, अठारह सौ उनचास में वो पहली यूएसए की लेडी डॉक्टर बनी। उसके बावजूद उसने क्या हिस्ट्री रची, उसने एक स्पेशली हॉस्पिटल बनाया जिसमें सिर्फ लेडीज़ डॉक्टर होंगे, लेडीज़ का ये सब होगा। तो मैं कह रहा हूँ कि उसने भी अपनी ज़िंदगी में, जब उसका मैंने इंटरव्यू सुना, उसका मैंने पढ़ा, तो उसने अपनी ज़िंदगी में कम से कम हर रोज़, हर रोज़ वो पचास से साठ rejection देखती थी अपनी लाइफ में, सुनती थी कि नहीं ये तो ये कर ही नहीं सकती। मतलब हर रोज़ जब साठ से बारह, साठ बार आप ये सुन रहे हैं कि आप ये काम कर ही नहीं सकते, आप इस काम के लिए बने ही नहीं, आप गलत जगह आ गए हैं, उसके बावजूद भी वो उस पर डटी रही, उसके बावजूद भी वो उस पर खड़ी रही, तो वह कितनी बड़ी बात है। तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि भैया मुझे तो जो ये कहते हैं ना लोग कि भैया ये काम ये नहीं कर सकता और ये काम ये कर सकता है, ये इसके लिए बनाए उसके लिए बनाए, ये सब फालतू की बात है। बोला ना कि डॉक्टर, डॉक्टर कह रहा हूँ, एक्सपर्ट, साइंस और माइंड, लिमिटेशन तीन जगह है, लिमिटेशन चौथी जगह है ही नहीं भैया। हम्म, मैं तो कह रहा हूँ भैया, मेरा तो ये रहता है, अकड़ तोड़नी है हमें उन सब मंजिलों की जिनको गुरूर है अपने ऊंचाई पे। सबको फतेह करो भैया, सब पे जाओ। बस ये आप फतेह तब करोगे जब आप में वो हिम्मत होगी, आप में वो हौसला होगा, आप में वो साहस होगा इन सबसे फाइट करने का, इन सबसे लड़ने का। हम्म। और मैं आपको कह रहा हूँ कि <clears throat> जहाँ पे है ना, जहाँ पे कोशिशों का कद बड़ा हो जाता है ना, जहाँ पे आपके एफर्ट का कद बड़ा हो जाता है, जहाँ पे आपकी प्रयत्न का कद बड़ा हो जाता है, जहाँ पे आपकी मेहनत का कद बड़ा हो जाता है, वहाँ पे नसीब को झुकना पड़ता है। ये बात लिखवा के ले जाओ। कोई कहता ना कि नसीब में नहीं था, किस्मत में नहीं था, इसमें नहीं था, कुछ नहीं भैया। नसीब आपको राजा बना सकता है, मगर हार्ड वर्क आपको चक्रवर्ती सम्राट बना सकता है। चक्रवर्ती सम्राट यानी जिसको कोई हरा ही नहीं सकता। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि जहाँ पे नसीब, हार्ड वर्क आपका प्रयत्न ज़्यादा हो जाएंगे, नसीब झुक जाएगा उधर आके। मैं कह रहा हूँ कुछ नहीं होता ये भैया, ये ये कहेंगे भैया ये साल अच्छा है, ये साल बुरा है, आपकी किस्मत में नहीं, आपके लक में नहीं है। आदि गुरु शंकराचार्य, सुना उसके बारे में? शंकराचार्य को टीचर हर रोज़ पीटते थे। तो बच्चा था, पढ़ाई करता नहीं था, हर रोज़ पीटता। तो फिर एक दिन वो टीचर था, वो बड़ा ज्ञानी ध्यानी था उस टाइम, तो पंडित जी थे, बड़े जानने वाले थे। बोला अरे हाथ दिखा अपना। बोला, बोला भैया तेरे तो हाथ में ही वो पढ़ाई की रेखा नहीं है, तो तू ये बता कि तुझे तुम खाम खा मार रहा था। उसने कहा कि सर पढ़ाई की रेखा कौन सी है? बोला ये रेखा है। <clears throat> तेरे तो है ही नहीं भैया, तुम्हें तो मुझे माफ़ कर दे, गलती हो गई। अगले दिन उस बच्चे को बात चुप गई, क्योंकि बच्चा था बारह तेरह साल का। उसने है ना ब्लेड लिया एक कोई नुकीला, और वो काट लिया हाथ वहाँ से, रेखा बना ली। उसने कहा देखो गुरुजी, बोला ला हाथ देखो ये रेखा आ गई है। तो उसने पता क्या बोला कि बेटा अगर ऐसी रेखा आती तो रेखा सब बना लेते, मैं भी बना लेता, सब बना लेते, तेरा ज़िंदगी में कुछ नहीं होने वाला है। वही बात उसको लग गई। उस बात ने आदि गुरु शंकराचार्य ने वर्ल्ड के वर्ल्ड के इतने लिख दिए वेद शास्त्र जो आज हम पढ़ रहे हैं, जो तोड़ मरोड़ कर रहे हैं, आदि गुरु शंकराचार्य के दिन है। तो इसलिए कह रहा हूँ कि भैया आप निकलो तो आप घर से, कोशिश तो करो, शुरुआत तो करो, रोकने वाले तो रोकेंगे। फिर यही रोकने वाले इनको सोचो कि भैया आपके लिए ताली बजाने के लिए खड़े हैं, कोई रोकने के लिए खड़ा है, ये देखो भैया वो आपका इंतजार कर रहे हैं। फिर ये वही ये सब लोग हैं जो आपके लिए सेल्फी लेने के लिए भागेंगे, आपका इंतज़ार करेंगे, आपको टीवी पे देखेंगे, आपको अखबार में पढ़ेंगे, आपको ये सब करेंगे। और मैं कहता हूँ भैया ज़िंदगी में तीन तरह के इंसान होते हैं। एक जो एक आते हैं जो नॉर्मली थोड़ा सा वो औसत आते हैं, औसत सोचते हैं, औसत रह जाते हैं, और लाइफ में लास्ट में वो बहुत दुखी होके जाते हैं। दूसरे आते हैं अपनी लाइफ में थोड़ी सी मेहनत करते हैं, मतलब आउट ऑफ the भी थोड़ा सा रिस्क लेते हैं, वो लाइफ में जाते हैं ना वो भी नॉर्मली रहते हैं, बैलेंस रहते हैं। तीसरे होते हैं जो लाइफ में पंगे लेते हैं, मतलब फालतू ही काम करते हैं, मतलब रिस्क बहुत लेते हैं लाइफ में, वो सेटिस्फाई जाते हैं। चौथे होते हैं भैया हमारे जैसे पागल, वो देखते नहीं कि हो क्या रहा है, वो फिर जाते नहीं, लोग उनके बारे में किताब में पढ़ते हैं कि भैया ये था वो ये कर गया, या वो था ये कर गया, वो बाप के ऊपर है। वो पागल बनो, वो जुनूनी बनो, वो सारी चीज़ करो जो आप कर सकते हो। किसने बोल लिया? अब नील आर्मस्ट्रॉन्ग, लांस आर्मस्ट्रॉन्ग का नाम सुना ना आपने, आजकल थोड़ा नाम वैसे है। जब उसे कैंसर हो गया, नॉर्मली हो गया, एक बार वो उसकी वाइफ ने छोड़ दिया, सबने छोड़ दिया, ऐसे ही चला गया। वो एक बार उसको साइकिलिंग टीम मिली, तो उसने बोला और भैया लिफ्ट में क्या कर रहे हो? बोला किंग ऑफ फ्रांस की तैयारी कर रहा हूँ। यानी किंग ऑफ फ्रांस साइकिलिंग में सबसे बड़ा टाइटल है, जैसे ओलंपिक है, वर्ल्ड चैम्पियनशिप है रेसलिंग में या बाकी किसी स्पोर्ट्स में, तो किंग ऑफ फ्रांस मतलब बड़ा है उसमें। तो सब उसके ऊपर हंसे कि इसको टेस्टिकल कैंसर हो गया है, इसका तो कुछ है भी नहीं, और ये बताओ ये तैयारी कर रहा है किंग ऑफ फ्रांस की। उसके बावजूद उस बंदे ने ये सारी चीज़ करने के बावजूद उसके तो बड़ी यातनाएं दे ली। जब उसकी वाइफ किसी के साथ वो पार्टी में गया, उसकी टेस्टिकल उसका सब ऑपरेशन हो गया, सब कुछ हो गया, उसको तो बहुत, मैं बोल नहीं सकता, बहुत चीप बातें बोली गई हैं, लेटर लिखे गए हैं कि मर्द कौन होता है, समथिंग समथिंग। वो आदमी वर्ल्ड चैम्पियन बना, किंग ऑफ फ्रांस जीती, सारी चीज़ की, उसके बावजूद उसने प्रूव करके दिखाया कि भैया हिम्मत है, हौसला है, कुछ करने की अगर ताकत है तो आप कुछ भी कर सकते हो। या बैठते रहो भैया सोशल मीडिया पे जैसे हम करते, गाली देते रहो, ये सारे करते रहो, उसने ये कर दिया, इसने कर दिया, मैंने वो कर दिया, इसने कर दिया, उसका फ़ायदा क्या है? समझ रहे हो ना भैया? बदला नहीं, बदलाव लाओ। और वो बदलाव पता कौन ला सकता है? वो बदलाव हम ला सकते हैं। जब हमने सोचा है, अगर आज से हमने सोचा ना बदलाव लाना, तो हम आज से ही ला सकते हैं। बस वो ज़रिया तो बनो, वो एक, वो एक चमत्कारी वो तो बनो कि बदलाव कैसे लाना है। तो बदलाव लाओ और कोशिश करो कि भैया आप ऐसे बदलाव ला सकते हो। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, करने को तो ढेर सारी चीज़ें हैं, तो आपको रिजेक्ट करे ना जो, करने दो उसको, कहने दो, उससे सीखो कि मान लो रिजेक्ट कर दिया, ये नहीं कि आपको ईगो करना, उसकी बेइज्जती करनी है, उससे पूछो कि जी कैसे, क्या कारण है। कहीं तो बताते भी नहीं कि रिजेक्ट किस लिए किया है, कि जी क्या कमी रह गई, उस पर काम करो। काम नहीं करते तो आप अपने तरीके से करो, क्योंकि क्या होता है कि जब ये हमारा दिमाग ऐसा होता है, ह्यूमन माइंड, जब ये सोच लेता है ना तो ये सारी चीज़ अचीव कर सकता है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, सोच के तो देखो आप, अचीव कर लेता है सब कुछ, सारी चीज़ अचीव कर लेता है। अब मैं खुद कह रहा हूँ, देखो प्रकृति में जो ये अभी कोरोना चल रहा है, सौ साल में एक बार ऐसे कुछ आता है। मेरे दादाजी मुझे बताते थे कि उन्नीस सौ बीस के करीब ऐसा कुछ आया कि वो एक डेड बॉडी को जला के आ रहे, दूसरी डेड बॉडी तैयार मिल रही थी। पहले दिन उन्होंने खाना नहीं खाया, उसके बावजूद फिर उन्होंने क्या किया कि खाना खाना स्टार्ट किया, और छः छः भाई होते थे कई, वो उनमें से एक एक बचा बड़ा मुश्किल से। इतनी जगह वो हो गई थी कि वहाँ पे डेड बॉडी ये सब फूकने का या ये सब करने का, दफनाने का कोई जगह ही नहीं बची थी। जो मुस्लिम थे वो दफनाते थे, हिंदू थे वो जलाते थे, तो जगह ही नहीं बची थी।
तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि भैया इस बीमारी को ये महामारी ना बनने दो, ना वो करने दो, सेफ्टी रखो। जब सरकार ने बोला, सबने बोला, तो इस लॉकडाउन का पालन करो। और जो मुरादाबाद में जो घटना हुई, मैं उसकी भी कहना चाहूँगा, भैया आप किससे भाग रहे हो ये तो बताओ ना। आप डॉक्टरों को मार रहे हो, आप ये सब कर रहे हो, किसके लिए बताओ? डॉक्टरों पर पत्थर बरसाए क्या हो जाएगा? वो आपकी जान बचाने आए हैं। अब जो आपकी जान बचाने आए आप उसको पत्थर फेंकोगे तो कौन आएगा, कौन सपोर्ट करेगा? तो ये ऐसे क्या होते हैं कि ये कुछ ऐसे अराजकतावादी होते हैं जो पढ़े लिखे नहीं होते, जो बेवकूफ़ होते हैं। तो उनसे दूर रहो, उनको दूर रखो। और दूसरी बात क्या है कि ज़िंदगी में है ना, कोशिश करो इस बीमारी से भी लड़ो और सबको अवेयर करो इस बीमारी से। पास जाके नहीं, दूर रह के अवेयर करो। ज़रूरतमंद की मदद कर दो कि भैया सोशल डिस्टेंस कैसे रखना है, अपने घर में बच्चों को सिखाओ, बड़ों को सिखाओ, हाथ कैसे धोने हैं, हमें अपनी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो मैं सारी बातें बता रहा हूँ ना, ये आपको माइंड को फीड कर रहा हूँ ताकि माइंड अगर ठीक हो गया तो इम्यूनिटी ये सब अपने आप ठीक हो जाएगा, ये सारी चीज़ें अपने आप हो जाएंगी। और दूसरी बात बता रहा हूँ कि भैया कल मैंने एक टास्क दिया था आप सबको, कल मैंने एक टास्क दिया था कि भैया मयूरासन बनाना। मयूरासन तो मैं भी बनाता हूँ मगर इतना अच्छा नहीं बनाता, तो बहुतों ने अच्छा बनाया, मगर एक जो सैनी थे ना, लक्की सैनी, उनका मुझे थोड़ा अच्छा लगा ज़्यादा, तो आज मैंने उनका शेयर किया। बहुतों का आया, सबने बहुत अच्छा बनाया, उनका मैंने शेयर किया। और कल का मैं टास्क दे रहा हूँ, हो सकता है कि हम आगे से है ना ये सेशन ऐसे ना करें, शायद लास्ट भी हो सकता है, या आगे बताऊंगा मैं आपको। आगे से हम वर्कआउट के सेशन करें कि भैया हैंड स्टैंड बनाना कैसे सीखना है, या सांस कैसे लेना है, पानी कैसे पीना है, समथिंग इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए क्या करना है, कौन सा वर्कआउट क्या करना है, क्या खाना खाना, तो शायद आगे हम ये सेशन कर सकते हैं, ठीक है। मगर मैं अब आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, एक चीज़ दे रहा हूँ, तो उसका वो करना। टास्क ये है, आपको पंद्रह तो पुशअप्स मारनी है, डिप्स, पंद्रह क्रंचीज मारनी है, मतलब सिटअप्स, और दस से पंद्रह सुपरमैन करना, वो नहीं कमर का करते जो हाथ पैर ये सब रहते हैं। और ये सब करके मुझे टैग करना है HaraoCoronaChampionBanona। तो क्या है कि जिसका सबसे बेस्ट रहेगा, जिसका सबसे बेस्ट रहेगा उसका मैं शेयर भी करूंगा अपने फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, उसका नाम भी बोलूँगा, उसका सारी चीज़ करूँगा मैं। तो इसलिए क्या करना है कि आपको ये सारी चीज़ करनी है। और वर्कआउट का सेशन भी हम स्टार्ट करेंगे, जल्दी करेंगे। अब मैं वही प्लानिंग कर रहा हूँ। और मैं फिर एक छोटी सी बात बता रहा हूँ, ये भैया कामयाबी का जुनून होना चाहिए, सफलता का जुनून होना चाहिए, फिर मुश्किलों की क्या औकात है। तो rejection is the world best motivation, ठीक है। आगे आपको यही सीखना है, यही आपको करना है। तो भैया खुश रहो सारे, हंसते रहो, हंसाते रहो। एक चीज़ है कि खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं, तो इसलिए खुश रहो और लाइफ में जो आपके सपने हैं उनके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं पूरे करो, आगे बढ़ो, खुश रहो।
टांग मत खींचो, टांग दो, कंधा दो, टांग की जगह कंधा दो कि भैया मेरे कंधे पैर रख, ऊपर चढ़ जा, जाओ आगे बढ़ो, ठीक है ना। गॉड ब्लेस you all, नमस्ते, लव you all, ख्याल रखो भैया अपना।